नमस्कार आप देख रहे हैं हमारे YouTube का चैनल एस्टोलोजनरेश और आज का ये प्रेडिक्सन है रासी चक्र की आठवी रासी जलतत्व की रासी रिष्टिक रासी वले जातकों के लिए जून 2021 का महिना कैसा रहेगा इसके बारे में तो सबसे पहले बात करेंगे आपके रासी की अधिपतिग्रा मंगडग्र के ट्राजिट से मंगडग्र का जो ब्रहमन है वो रासी से अस्टम स्थान के अंदर है दो जून तक मंगडग्र का जो ब्रहमन है वो आठवे स्थान के अंदर होगा मिठून रासी के अंदर मंगल का फल शूब नहीं है मंगल यहां पर आप को पारिवारिक समस्या क्रिएट कर सकते हैं जो भी जा तक विवाइट है इनको दामपत्य जीवन में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं और मंगल जो हैं वो दू तारिक को बदल जाते हैं दो से दो जून से लेकर वीज जुलाई तक मंगल चलेंगे करकरासी के अंदर भागय भाव में तो ये मंगल आपके जन्मक के चंद्र के साथ नौ पंचम योग करेंगे जिसकी कारांद दो तारिक से मंगल का ट्रांजीट आपके लिए सूब होता है और भाग्य में वुद्धी करने वाला बनता है तो मंगल जन्मक के चंद्र के साथ जब नव पंचम करेंगे तभी जाके आपका जो लक्समी योग है वो भी बहुत पाउरफुल होगा फले मंगल की ये नीज रासी है लेकिन मंगल अपने उच घर क के अंदर द्रस्टी करते हैं जिसके करण आपके साहस में उद्धी होगी प्रॉपर्टी रिगार्डिंग कुछ भी कारे करना है नया मकान वहान निट्यादी लेना है तो भी संभव होगा क्योंकि चोथे स्थान में गुरू के उपर मंगल की द्रस्टी की करण यहां पर मह महामখ्यू युग क्रीट होगा में बू किछ तो पंडर्ण में बात करेंगे मंगल के राजा क्रां अरो सूर्य ग्रहकी ट्रांजीट के बारे में तो 15 जून तक स्वूर्य आपकी राशी से 17 संसंग के अंदर है राहू के साथ है यहां पर और एक महत्व की ट्रांजीट ओ अंदर दस जून को सूर्य ग्रहन है अलाकि भरत में से दिखने वाला नहीं है फिर भी यह जो ग्रहन है यह आपके सेवंथ हौस के अंदर हो रहा है दमपत्य जीवन के स्थान के अंदर हो रहा है पार्टनर सिप के स्थान के अंदर हो रहा है जिसके कारण कहीं न कहीं आपके पार्टनर के साथ रिलेशन में तनाव बढ़ने की संभावना का इंडिकेशन मिल रहा है जो भी जा तक पब्लिक लाइफ के अंदर है उनको भी भारी अक्रोष या ओपोजिशन का सामना करना पड़ सकता है तो सूर्य राहू का ग्रहाण योग ग्रहाण योग बनेगा आपका खुद का हेल्थ आपके पार्टनर का हेल्थ आपके फादर का हेल्थ ये सब जगह पे आपको केरफूल रहना होगा तो ग्रहाण की शांती के लिए क्या करना है ग्रहाण की शांती के लिए दस जून को जो ग्रहाण ओर आ है कि ये ग्रहाण के समय के दर्म्यान आप मेक्सिमम मंत्र करें ओम रिम क्लिम सूर्य नारायन नमा ग्रहान जो की मुरुख सिरा नक्षत्र में होने वाला है दोपर में एक बचकर 42 मिनीट से लेकर सामको 6 बचकर 41 मिनीट तक सूर्य ग्रहान होगा 10 जुन को और इसकी सांथी के लिए आपको मंत्र करना है ओम रिम क्लिम सूर्य नारायन नमा अन्यथा आप मंत्र कर सकते हैं ओम नमस्षिवाय या तो आप को अपने माता जी कुल दीवी है इसका भी मंत्रा कर सकते हैं और ग्रहन समाप्त होने के बाद स्टनान करके आपको गाई को गुड़ खिलाना है ग्रहन की शान्ति के लिए जिर多 ग्रहन का जो अपने वह वह सकंद करके सेवन्त अउस को आपके इफिक्ट करता है पब्लिक लाइफ है 17 चाहर जीवन का स्तान है पबलिक लाइफ की इसके साथ जो भी तक विवाइट है, मैरेड है, इनके लिए ये दामपत्य जीवन का स्थान है, और जो इसके साथ साथ आपका जो सेवन्थ हाउस है, ये आपके पार्टनर के साथ, बिजनेस में भी ये दी पार्टनर सिफ है, तो पार्टनर के जो रिलेशन देखा जाता है, वो सेवन्थ हाउ होसे जहां पर यहां सूर्य लिखा है यह आपका सेवंथ होस है तो इन समय के दर्मियान खास करके आपको अपने पार्टनर के साथ रिलेशन सिप्ट में कहर करना होगा 15 जून तक 15 जून को सूर्य रासी परिवर्तन करके चलेंगे आपकी रासी से अस्टम सन के अंदर मिठून रासी में तो मिठून में जाने वाले सूर्य अभी आपके लिए शूब नहीं है और संक्रा इसको बोलेंगे मिथुन संक्रांती सुबे छे बज़ कर तीन मिनिट को सुर्य रासी परिवतन करके चलेंगे बिठोन रासी में और संक्रांती का जो पुन्यकाल रहेगा पंदरा तारीक को सुबह छे बच कर तीन मिनिट से लेकर नो बच कर तीन मिनिट तक सुबह में तीन गंटा ये आपको मिलेगा संक्रांति के पुन्यकाल के लिए इसमें आपको सूर्य का दर्थन करना है सूर्य नारण को अर्दे देना है पानी चड़ाना है मंतर करना है ओम रिमकलिम सूर्य न अंगल दोनों का दान है तो पंद्रा जून से लेकर पंद्रा जुलाई चौदा पंद्रा जुलाई तक जब तक सूर्य आपके अस्टम स्थान के अंदर होंगे इन समय के दर्मियान पारिवार एक समस्या करेट हो सकती है फाइनशल मिटर में डीशेज़ आप मैसस करेंगे आंखोंका भी आपको करना होगा आपके फादर का रिलीशन, फादर के साथ रिलीशन, गवर्मेर्ट they have ंप्य जरंगा, सब जगपे आपको करना होगा dość प्रेडिक्शन में बात करेंगे बूद्ग्रक के बारे में तो बूद्ग्रक का जो ब्रमाण है वो मिधून रासी में है और बूद्ध वक्री होकर दो जून को चलेंगे वरिश्व रासी के अंदर तो ये ट्रांजीट आपके लिए एक सूब ट्रांजीट बनने वाला है अच्छा ट्रांजीट बनने वाला है क्योंकि सेवन्थ होस के अंदर जो बूद्ध होंगे वो लाबस सन के मालिक होकर आपके सेवन्थ होस में चलेंगे जिसके कराण कहीं न कहीं आपके जो जो लाब मिलने वाला था जो लाब चला गया था वो कहीं न कहीं आपके लाब को वापस लाने वाले हैं और आपके बिजनेस में केरियर में ये प्रोग्रेस करने वाले होंगे तो गुरू का ब्रमन चोछिस सथां के अंदर है गुरू सुखिस सथां के अंदर सुबफल देने वाले हैं और आयुशेबल में भी उद्धी करने वाले हैं गुरू अस्टम सान में दरस्टी करेंगे पन्चन दरस्टी तो सूर्य भले हर्षेंसेन में हैं 15 जुन के बाद लेकिन गुरू की पूर्ण दरस्टी है जिसके करांड इस यह साल के अंदर 2021 के अंदर आपको इतना negative effect तुर्य का नहीं मिलेगा मिलेगा तो जृरो लेकिन इतना बुरा नहीं मिलेगा फिर भी you should be take care about your own health relation with father government related matter and financial matter for family तो गुरू आपके करम स्थान में द्रस्टी करते हैं जिसकी करण बिजनेस में केरियर में यह progress करवाने वाले होंगे गुरू की द्रस्टी बारवे स्थान में होगी जिसकी करण आपके abroad relation और abroad connection से यह आपको लाब करवाएंगे तो शुक्र द्रस्टी द्रस्टी स्थान के अंदर होगी जंधर वोद्धित्र स्थान में और finance का benefit करवाएंगे और शुक्रा 22 जून को परिवर्तन करके चलेंगे मंगल के साथ बागय स्थान के अंदर तो मंगल के साथ चलने वाले शुक्रा ये बागय में वुद्धी करने वाले होंगे तो सनी आपके पराक्रम सामें चल रहा है डस नंबर के अंदर जो आपके साहसिकता में उद्धी करने वाले हैं और आगय में दर्स्थी के कारण थोड़ा सा रुकावट मैसुस करें गे और 12 अस्थान में सनी की दर्स्थी के कारण ये कहीं न कहीं आपका जो एक्सपेंसी बढ़ाने वाले होंगे सेविंग आपका कम होगा वो पंचम सामेशनी की दस्टी की कारण संतान एलेटेड सामने चींगता टेंशन थोड़ा रहेगा इसके साथ चार्ट सेयर शेक्टा लोटरी इत्यादी करने वाले जतकों के लिए भी समझ शूब नहीं होगा due to certain aspects in the fifth house तो राहू कीतु का क्या है राहू आपके seventh house के अंदर है कीतु आपकी रासी के अंदर है कीतु राहू का जो ब्रबन है अब ये वर्गोत्तमी हो जाते हैं जिसकी कराण ये बहुत तीवरता से फल देने वाले हैं तो जो कोई भी ज़तक married है इनको खास करके दामप पते जीवन में अपने partner के साथ relationship में तनावना उत्पन हो जाए उसका wishes careful रहना होगा आपका egoism बढ़ेगा कीतु आपका egoism बढ़ाएंगे आपकी रासी के अंदर और जो कोई भी जातक का जन्म का नक्षेत्र अनूर अदा है ये जातक हो को कि तो कुछ लाब जरूर आपके जन्म के चंद्र के आगे हैं अनसात्म जब तक आगे हैं और एप्रोक्सिमेटली तीन अगस्त तक के तुझ जो है और आहूर के तुझ वरगोत्तम हैं तो यह आपको बढ़ा लाब करवाएंगे finance में benefit होगा आपके मान सन्मान पतिस्टा में होती होगी और आपको एक नई हाइट पे ले जाने के लिए यह की तुझ तयार कर लेंगे है गना सब्सक्राइब करना है इस मत के अंदर वो इस प्रकार दोх है ग्यारा 2722 जिसमें च derechos चलेंगे तुला रासि में तुला के चंद्रा राशिस से 2dK के चंद्रा बनते हैं वारभी चंद्र के अंधर ये आपको लाइव का कोई भी इंपर्टेंट डिसीजन नहीं लेना चाहिए और 중국 अगेन आपको डेट टेक केर करना है 28, 29 और 30 जिसमें चंदर चलेंगे चोथे स्थान में गुरु के साथ होंगे गज की स्रीयोग होगा फिर भी टेंशन वाली सिच्योशन में क्योंकि चोथा स्थान में जब जब भी चंदर जाते हैं तो अन्नेसेसरी टेंशन वाली सिच्यो करवाने वाले होंगे तो एसी सिच्योशन के अंदर जो पहले तो एक दो तीन होगा जो कुम राशी में चंदर होगा एक दो तीन जून और इसके बाद मन्थ हैंड में यहां पर होंगे 28, 29, 30 इसमें चंदर चलेंगे कुम राशी में तो इसमें भी आपको लाइफ का कोई इंपोर्टन डिसीजन नहीं लेना है तो यदि आपके कोई मित्र है व्रिष्टी क्राशी वाले तो वीडियो आप उनको जरू सेर करें चनल सब्सक्राइब कर दें और जिनका भी जन्मा हुआ है 15 नवेंबर से लेकर 14 डिसेंबर के बीच में जिनके भी जन्मा के सूर्य व करके आप फोरोस्कोब कंसल्टेशन के लिए अपाइंटमेंट ले सकते हैं बुद लॉक औल दे बेस्ट डियर फ्रेंड